Hello friends, welcome to the channel. Hope you all are fine. तो कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है फिर से हमारे चैनल में। आज आप सभी बच्चों के लिए एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन रख के आया हूँ मैं। आज का जो सेशन रहने वाला है वो हमारा रहेगा प्रीवियस ईयर आपका जो एग्ज़ाम पहले कभी हुआ था, जो PATWARI का एग्ज़ाम हुआ था, उसी के आज जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम सारे डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में, क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस। तो जिसमें मैं जनरल अवेयरनेस के जो टॉपिक है उसको आज कवर करूंगा, जितना सारा टॉपिक है, जितने क्वेश्चंस पूछे गए थे। सभी बच्चे जिन्होंने भी बच्चों ने भी एग्जाम देना है वो एक बार वीडियो को ज़रूर देखिए और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चंस वही हैं जो पेपर में पूछे जा चुके हैं। ओके, तो जिन बच्चों ने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है वो हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दूसरा, आप हमारे चैनल को भी ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए जो पहली बार हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं। ओके, यस, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है, जो पूछे गए हैं क्वेश्चंस, फर्स्ट का क्वेश्चन कह रहा है how many schedules the constitution of India contains. देखिए वर्डिंग देखिए इस क्वेश्चंस की, कि हम तो बिल्कुल सिंपल वर्डिंग में क्वेश्चंस को याद करते हैं, कितनी अच्छी तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। How many schedules the constitution of India contains. Option A nine, ten, twelve and eleven. तो बताइए which of these option is right for this question. जल्दी जल्दी कवर करूंगा सेशन को और वही क्वेश्चन हैं जो पेपर में पूछे गए हैं। ओके, तो राइट आंसर आप सभी को पता है, that is option number D, yes twelve. ठीक है, ट्वेल्व शेड्यूल्स हमारे प्रेजेंट हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, सभी बच्चों को पता ही है। ओके, तो अगर आपको नहीं पता तो अगर आप इस तरह याद कर सकते हैं, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। ठीक है, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ये सभी बच्चों ने इस तरह याद किया होता है। ये एक शॉर्ट ट्रिक है जिससे आप सभी के सभी शेड्यूल्स को याद कर सकते हो। ठीक है, अगला चलते हैं, इलेवंथ और ट्वेल्थ हमेशा याद रखना। इलेवंथ आ गया हमारा पंचायत, ट्वेल्थ आ गया यहाँ पे म्यूनसिपलिटीज। ठीक है, ये लास्ट के दो, और एक हमारा होता है टेंथ, टेंथ होता है एंटी डिफेक्शन। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, question number twelve, the constitution of India was adopted in. ठीक है, अब इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन एक पूछा गया था किसमें, स्टॉक असिस्टेंट में, स्टॉक असिस्टेंट में। ठीक है, क्या पूछा गया था कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वहां पे कौन सी डेट जो है वो मेंशन की गई है। कितने बच्चों ने पेपर दिया था, कितने बच्चों ने इस क्वेश्चन को सही किया था, ये मुझे बताया, बताना सभी बच्चे। अब पूछा गया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो कब अडॉप्ट किया गया था। सभी के सभी ऑप्शंस आप देख लो, आपके सामने हैं। 26 जैन 1950, 26 जैन 1949, 26 नवंबर 1949 या 31 दिसंबर 1949। तो सभी को इसका राइट आंसर पता ही होगा। मैं इसका राइट आंसर बताता हूँ, that is option number C, 26 November in the year 1949 and in the year 1950 on 26 जनवरी जो हमने इसको क्या कम इनटू फोर्स हो गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट कह रहा है in nuclear reactor one of the following is used as a fuel ठीक है? तो आप सभी बच्चों को बताना है कि न्यूक्लियर रिएक्टर में इसमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको फ्यूल की तरह यूज किया जाता है? कोल, यूरेनियम, रेडियम या डीजल। तो option A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, सभी बच्चे मुझे बताने का ट्राई करना कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर हम यूज करते हैं उसमें किस चीज़ को एज अ फ्यूल यूज किया जाता है। तो आप सभी को पता ही है उसको हम यूज करते हैं किसको, uranium as a fuel use करते हैं। एक मिनट रुक जाओ, that is uranium use as a fuel and uranium, खाली यूरेनियम नहीं, खाली यूरेनियम 235 को याद रखिए, यूरेनियम 235 को यूज करते हैं एज अ फ्यूल, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। यस, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखो क्वेश्चन कह रहा है the first Muslim ruler to introduce the system of price control was, कौन सा ऐसा मुस्लिम रूलर था जिसने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था as a system of price control को, प्राइस को कंट्रोल करने के लिए एक सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था। बालबन, जलालुद्दीन, जलालुद्दीन खिलजी, उसके बाद आ गया मोहम्मद बिन तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी। तो राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, सभी बच्चे बताने का ट्राई करना। Option number A B C D में से राइट आंसर क्या है, तो राइट आंसर है इसका option number D, that is Alauddin Khilji. और अलाउद्दीन खिलजी के टाइम ही मार्केट सिस्टम भी इंट्रोड्यूस हुआ था, मार्केट सिस्टम। उसके बाद दाग वाला कंसेप्ट भी इन्होंने ही लाया था। उसके बाद अलग से एक मिनिस्ट्री बनाई गई थी जो पूरे का पूरा ध्यान रखती थी कि मार्केट को कैसे चल रहा है, मार्केट में किन चीज़ों को जो है वो गलत हो रही हैं, कौन सी चीज़ें सही हो रही हैं, ठीक है। डिफरेंट डिपार्टमेंट बनाए गए थे इन्हीं के टाइम, डिफरेंट डिपार्टमेंट बनाए गए थे, ठीक है। यस, ये खिलजी के टाइम हुआ था, ठीक है। अगला चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Tansen a great musician was in the court of, जो तानसेन एक ग्रेट म्यूजिशियन के नाम से जिनको जाना जाता है, तो वो किसके कोर्ट में जो थे वो प्रेजेंट थे? अकबर, राणा कुंभा, बहादुर शाह या कृष्णदेव राय, ठीक है। कृष्णदेव राय, ये बताइए राइट आंसर क्या है option number A B C D में से। Which of these option is right for this question, that is Tansen कौन से कोर्ट में जो थे वो म्यूजिशियन प्रेजेंट थे, उस वक्त कौन रूल कर रहा था? That is option number A, Akbar के टाइम वो प्रेजेंट थे, अकबर के टाइम जो थे वो प्रेजेंट थे। अकबर के टाइम मनसबदार का कंसेप्ट लाया था, मनसबदार का कंसेप्ट अकबर ने ही इंट्रोड्यूस कराया था। अब मनसबदार, सबसे ज्यादा मनसबदारी किसको मिलती थी? मनसबदारी किसको मिलती थी? ये आप मुझे बताना कि जो सबसे ज़्यादा मनसबदारी जो थी वो किसको मिलती थी। मैं हिंट दे देता हूँ, वो जोधा की तरफ से थे जिनको सबसे ज़्यादा मनसबदारी जो थी वो अकबर की तरफ से मिलती थी। ओके, चलो बता ही देते हैं, राजा मान सिंह, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो मनसबदारी उनको मिलती थी। अगले क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है who among the following, yes, who among the following attend all the three round table conference. तो ये तो आपको पता ही है, तो ऑल जो थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वो किसके द्वारा अटेंड की गई थी? वो की गई थी वल्लभ भाई पटेल। अब ये खाली वल्लभ भाई पटेल नहीं थे, वल्लभ भाई पटेल खाली नहीं थे, इनके साथ एक और पर्सनैलिटी प्रेजेंट थी जिन्होंने सभी की सभी जो थी वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को जो था वो अटेंड किया था। अब यहाँ पे एक चीज़ और पता होनी चाहिए, गांधी जी ने सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी वो अटेंड की थी 1931 वाली, ठीक है। जब गांधी इरविन पैक्ट हुआ था उन्होंने बोला था कि आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड कीजिए आके, लेकिन इसका भी कोई रिजल्ट नहीं निकला था, ठीक है। गांधी जी ने अटेंड की थी जो, ठीक है, पता होना चाहिए तीन हुई थी 1930 में, 1931 में और 1932 में, ठीक है। गांधी जी ने सिर्फ एक ही अटेंड की थी, ओके यस। अगला देखते हैं, और गांधी इरविन पैक्ट 1931। अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is National Sugar Institute establish, ठीक है, जो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है वो कौन सी जगह पे स्थापित है? कानपुर, लखनऊ, न्यू दिल्ली या गजरोला। तो कौन सी जगह पे जो हमारा नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है वो प्रेजेंट है? तो राइट आंसर है और स्टैटिक क्वेश्चन है, राइट आंसर है इसका option number A, that is in Kanpur, UP. अगला क्वेश्चन देखते हैं, a national leader whose birthday is observed at the National Education Day on November 11, ठीक है, मतलब सिंपल भाषा में पूछा गया है, जो हम एजुकेशन डे, डे मनाते हैं, नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं, कब मनाते हैं? नवंबर 11 को। तो वो किसकी याद में मनाया जाता है, किसके बर्थडे पे मनाया जाता है? जेबी कृपलानी, राजीव गांधी, मौलाना अब्दुल कलाम या सरोजिनी नायडू। तो राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Option number A B C D में से राइट आंसर बताइए इस क्वेश्चन का। Which of these option is right for this question? Yes, the right answer is option number C, Maulana Abul Kalam, ठीक है। ये पहले क्या थे? एजुकेशन मिनिस्टर आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है, आफ्टर आजाद होने के बाद ये पहले हमारे एजुकेशन मिनिस्टर बने थे। Next question, Nagarjuna Sagar project is constructed on which river? तो आप मुझे बताइए कि नागार्जुना सागर प्रोजेक्ट जो है वो कौन से रिवर के ऊपर मतलब बना हुआ है। मैं बताता हूँ और आप मुझे बताना कौन सी स्टेट में प्रेजेंट है। बिल्कुल ईजी है, कावेरी, कर्नाटक, कृष्णा या इंडस, ठीक है। इंडस तो हमारे जम्मू कश्मीर में आ गई, नॉर्थ वाले एरिया में आ गई, ठीक है। कावेरी हो सकता है, कृष्णा हो सकता है और गोदावरी हो सकता है। अब गोदावरी को एक और नाम से जाना जाता है, गोदावरी को एक और नाम से जाना जाता है वृद्ध गंगा, ठीक है। अब कृष्णा और कावेरी में से दो हैं कि जो हमारा नागार्जुना सागर जिनके ऊपर प्रेजेंट है वो हमारा option number B, that is on the, एक सेकंड रुको, that is on the river Krishna river, Krishna river, Krishna river के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वाटरफॉल भी प्रेजेंट है। उस वाटरफॉल का नाम मुझे आप बताना जो कृष्णा रिवर के ऊपर प्रेजेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the Bermuda triangle lies in, जो बरमुडा ट्रायंगल है वो कहाँ पे प्रेजेंट है? Western North Atlantic Ocean, eastern South Atlantic Ocean, North Pacific Ocean या साउथ इंडियन ओशन। तो ये स्टैटिक क्वेश्चन है, इसको आप ऐसे ही याद रखिए कि वेस्टर्न नॉर्थ अटलांटिक ओशन में जो है हमारा बरमुडा ट्रायंगल प्रेजेंट है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, Yes, which of these, which of the following has been honoured with the Bharat Ratna in the year 2008? ठीक है, इस, इस बार भी जो पेपर हुआ उसमें भी दो साल, एक साल पहले की या दो साल पहले की करंट अफेयर पूछी गई है। अब पूछा गया है कि भारत रत्न 2008 में किसको दिया गया था? एपीजे अब्दुल कलाम, भीमसेन जोशी, माधव नायर या लता मंगेशकर जी को। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है कि भारत रत्न 2008 में किसको दिया गया था बाय द इंडियन गवर्नमेंट? तो राइट आंसर है इसका option number C, that is Pandit Bhimsen Joshi. तो किस चीज से रिलेटेड है ये, ये आप मुझे बताइएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is India's nuclear power submarine launch on July 26 जुलाई 2009? ठीक है, 2009 को इंडिया के द्वारा, अ, पहली न्यूक्लियर, अ, पावर जो सबमरीन थी वो लॉन्च की गई थी, उसका नाम क्या है? आईएनएस विक्रांत, आईएनएस, अ, विक्रांत, विराट, विक्रांत, आईएनएस अरिहंत या आईएनएस तलवार। तो राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से first nuclear submarine of India launch on 26 जुलाई 2009। ओके, तो राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर है इसका option number B, INS Arihant, I N S Arihant. Okay, अच्छा एक चीज मैं आपको बता दूं, डिस्क्रिप्शन में जो मैंने telegram channel का लिंक दिया है वहां से आप हमारे telegram channel को जब ज्वाइन करेंगे वहां पे आपको हर एक वीडियो की जो है वो पीडीएफ फॉर्मेट जो है वो मिल जाएगा, ताकि आप वीडियो देख सकें, उसके बाद आपको ये क्वेश्चंस रिवाइज करने के लिए भी मिल जाए। ठीक है, जिन बच्चों ने भी अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया वो कर लो। और जो भी बच्चे PATWARI का एग्जाम, अ, SUB INSPECTOR, अ, फाइनेंस का एग्जाम या FORESTOR की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो आने वाले जितने भी एग्जाम, आपको पता ही है कितने सारी पोस्टें अब जो हैं वो रिलीज होने वाली हैं बहुत ही जल्द jkssb द्वारा। नेक्स्ट मंथ में सारी पोस्टें रिलीज हो जाएंगी जितनी भी अभी तक रहती हैं। तो सभी हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, आपको हर टॉपिक के ऊपर डेली बेसिस के ऊपर MCQ SESSION मिल जाएंगे। और जो वुमेन सुपरवाइजर का एग्जाम होने वाला है तो उसका भी जो है मैं बहुत जल्द जो है उसके ऊपर भी वीडियोस को कवर करूंगा। ओके, यस, अब बताइए the speed of light will be minimum while passing through, जो स्पीड होती है लाइट की वो मिनिमम कहाँ पे होती है? ग्लास, वाटर, वैक्यूम या एयर? तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इसका? That is option number A in the air, sorry in the glass. Okay, next question is galvanised iron sheet have a coating of, जो गैल्वेनाइज्ड आयरन शीट होती हैं उन पे किस चीज की कोटिंग की जाती है? टिन, लेड, जिंक या क्रोमियम? टिन, लेड, जिंक या क्रोमियम। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Option number A B C D में से कि उसके ऊपर किस चीज की कोटिंग की जाती है, उसके ऊपर कोटिंग की जाती है that is option number C, zinc की कोटिंग की जाती है। और मैं फिर से ये चीज रिपीट कर रहा हूँ, these all are the PREVIOUS YEAR questions. ठीक है, ये आपके रिवीजन के लिए मैंने लाए हैं ताकि ये टॉपिक के ऊपर आप देखें कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब चेंज मतलब चेंजेस आई हैं लेकिन क्वेश्चंस तो वही रहते हैं, तो बेटर ये है हम उस चीज़ को देख लें एक बार। I B R D is also known as, जो आई बी आर डी है उसको एक और नाम से जाना जाता है, तो किस नाम से जाना जाता है? International bank, world bank, Asian development bank या bank of America. So which of these option is right for this question? Yes, right answer is option number B, that is World Bank. World Bank is also known as IBRD. Okay, yes. Next question देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है द गुप्ता किंग, यस ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The Gupta king who assume the title of Vikramaditya was Skanda Gupta, Samudra Gupta, Chandragupta या कुमार गुप्ता। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Option number A B C D में से the Gupta king who assume the title of Vikramaditya was whom, तो नाम बताइए जिनको विक्रमादित्य का टाइटल जो था वो दिया गया था और गुप्ता पीरियड को जो है वो गोल्डन पीरियड के नाम से भी जाना जाता है। रीजन क्या है? क्योंकि इसी वक्त सबसे ज्यादा जो था वो टेंपल की कंस्ट्रक्शन करवाई गई थी, तो इसलिए इसको गोल्डन पीरियड के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो अब बताइए राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर है option number C, that is Chandragupta second. Okay, yes, next question कह रहा है 17, part fourth of the constitution of India deals with, आपको पता ही है पार्ट फोर्थ जो है वो किसके साथ डील करता है, टाइम ज्यादा नहीं लेंगे, दैट इज डीपीएसपी, जो हमने कहाँ से बारो की है, आयरलैंड से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which amidst the following country of European Union has not adopted a single currency euro? तो ये थोड़ा स्टडी क्वेश्चन, थोड़ा ये आप याद कर लो कि एक मिनट रुक जाओ। यस, दैट इज यूके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Permanent member of UN security council sir, देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि जो परमानेंट मेंबर कौन है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के? UK, US, Russia, China, Japan, उसके U, USA, France, China, UK, Canada, USA, France, UK, Russia, Canada या यूएसए, यूके, फ्रांस, रशिया या चाइना। तो आपको पता ही है ये इसका right answer option number D, that is USA, UK, France, Russia and the last one is China. एक दो तीन चार पाँच, यस पाँच के पाँच यही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The author of the book my country my life, तो ये बुक का ऑथर कौन है माई कंट्री माई लाइफ का? लाल कृष्ण आडवाणी जी, जसवंत सिंह, दिलीप कुमार, सुनील गावस्कर। तो राइट आंसर क्या है? Option number A B C D में से राइट आंसर है इसका option number A, that is it was written by Lal Krishna Advani, belong to the BJP. Okay, next question, yes, the partition of Bengal was revoked by the British government in the year. जो पार्टीशन ऑफ बंगाल थी उसको रोक दिया गया था पहले 1907 में स्टार्ट, उन्नीस सौ Yes, partition of Bengal I think 1905। तो हाँ, इसमें स्टार्ट की गई थी लेकिन उसको रोक दिया गया था, वो रोका गया था इन द ईयर 1911, ठीक है, in the year 1911। Okay, next question देखते हैं। The first talkie film in India was, जो पहली बोलती हुई फिल्म इंडिया में बनाई गई थी वो कौन सी थी? तो ये मुझे लगता है कि कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको इस फिल्म के बारे में नहीं पता होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ, it was that is option number B, Alam Ara. Okay, next question, blue revolution is related to, जो ब्लू रेवोल्यूशन है वो किस चीज से रिलेटेड है? स्पेस रिसर्च, इरिगेशन, फिशरीज या ड्रिंकिंग वाटर। तो आपको पता है ब्लू रेवोल्यूशन जो है it was related to the fisheries, ठीक है। प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिन बच्चों ने अभी तक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो सभी बच्चों के साथ। Okay, yes, next question, India has maximum foreign trade with, तो ये आपको पता ही है किसके साथ है, सबसे ज्यादा यूएसए के साथ है हमारी foreign trade. Okay, next question, the most urbanised country in the world is, दुनिया की सबसे ज्यादा अर्बनाइज्ड कंट्री कौन सी है? तो जापान है, एक सेकंड रुको, यस, जापान है, सिंगापुर है, जर्मनी है या इजराइल है? तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Option number A B C D में से तो बताइए। अच्छा, अब मुझे इजराइल से एक बता देता हूँ कि अभी इजराइल के बीच जो है वार वाली कंडीशन चल रही है, यहाँ पे एक ऑपरेशन चलाया गया था वहाँ के लोगों को, अपने लोगों को वहाँ से लाने के लिए, दैट इज ऑप्शन अजय, ये याद रख लेना, ठीक है। और इस आयरन, आयरन डोम करके एक मिसाइल सिस्टम है जो इसराइल के पास प्रेजेंट है। कई बार ये क्वेश्चन ही पूछा जाता है कि आयरन डोम सबसे अच्छा जो है वो, अ, मिसाइल सिस्टम ये माना जाता है। तो बताइए कि अर्बनाइज कंट्री कौन सी है सबसे ज़्यादा? That is option number B, Singapore, Singa. Okay, next question, I think yes नहीं है अभी। Which is the highest finance body for small scale industry, ठीक है, सब स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए सबसे बड़ी जो फाइनेंस बॉडी है वो कौन सी है? IDBI, SIDBI, FC, IFCI या नाबार्ड। तो option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? That is option number B, SIDBI. Okay, yes, next question, which is the new name of the old region Siam? ठीक है, सियाम का न्यू नेम क्या है? म्यांमार, फिलीपींस, थाईलैंड या कंबोडिया। तो राइट आंसर क्या है इसका? अ, तो ये that is option number B, Thailand. Thailand का ओल्ड नेम है that is S I A M Siam. Next question, great poet Amir Khusro birth place was. दो आमिर खुसरो जो थे वो बहुत ही जाने माने हमारे कविता करते थे, वो बहुत अच्छे जाने माने पोइट हैं। उनकी बर्थ प्लेस कौन सी है? पतियाली, कानपुर, तेहरान या लाहौर। तो राइट आंसर क्या है इसका? That is option number A, Patiala, that is Etah.
Next question 29, bauxite is an ore which are the following metal. तो बॉक्साइट जो है वो किस चीज़ की ओर है? एल्यूमिनियम, टिन, सिल्वर या steel. Option number A B C D में से राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? That is option number A, bauxite is the, uh, ore of aluminium. Okay, next question is who organise the fourth Buddhist council. तो आपको पता ही है हमारे कहाँ पे हुई थी। It was organised by Kanishka in the Kashmir, Vasumitra, ठीक है, वाइस चेयरमैन थे वासुमित्रा, ऑर्गेनाइज्ड बाय कनिष्का, ठीक है, कुंडलवन कश्मीर में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, यस है, who was the last ruler of Lodi dynasty. तो आपको पता ही है कौन से थे, इब्राहिम लोधी थे, जहाँ पे जिन्होंने लास्ट में जो थी वो, अ, बाबर के साथ जो थी वो जंग भी लड़ी थी। Okay, it was the last ruler of, uh, Lodi dynasty. Okay, the capital of Andaman and Nicobar is, that is option number A, Port Blair. Okay, next question, who among the following decide if a particular bill is a money bill. तो मनी बिल आपको पता ही है, तब तक मनी बिल को मनी बिल नहीं कहा जाता जब तक उसके ऊपर स्पीकर के साइन नहीं हो जाते। ओके, और एक चीज और याद रखना, जब तक स्पीकर के साइन नहीं हो जाते किसी भी बिल को मनी बिल नहीं कहा जाता। अगर कोई भी जो लॉ पास करवाना है, कोई भी अगर एक्ट पास करवाना है कि भाई ये चीज़ें चेंजेस लानी है, ये चीज़ें लानी है, वो तब तक पूरी नहीं होंगी जब तक उसके ऊपर प्रेसिडेंट के साइन नहीं हो जाते। ओके, वंस अगर लोकसभा से वो बिल पारित हो गया, अगर, अ, राज्यसभा से भी वो चीज़ पारित होगी, बहुमत मिल गई और लास्ट में अगर प्रेसिडेंट साइन करेंगे तो वो चीज़ जो है वो लीगलाइज हो जाएगी। ओके, अगर इस चीज़ को समझना है तो आप समझ सकते हैं, अभी जो S T S C S T category मिली है to the Pahari peoples of Jammu Kashmir, Pahari peoples of Jammu Kashmir, उसमें आपने देखा होगा पहले जो बिल था वो गया राज्यसभा में, then goes to the Lok Sabha, then at last, uh, president gave assent to the bill, तो वो जो है वो लीगल हो गया। Okay, next, bar is the unit of, bar आपको पता है किस चीज़ की यूनिट है, that is the atmospheric pressure. Okay, तो प्रेशर को यूज करने के लिए जो डिवाइस को यूज किया जाता है वो आप मुझे बताइएगा। Okay, right to vote, right to vote क्या है हमारे लिए? पॉलिटिकल राइट है, सिविल राइट है, इकोनॉमिक राइट है या लीगल राइट है? तो राइट आंसर क्या है इसका? That is option number A, political right. Okay, so these all are the questions, sorry, these all are the PREVIOUS YEAR questions. जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपके साथ डिस्कस किए, होप आप सभी को सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छा सेशन लेके। Okay, thank you.